हेलो एवडिवान वेल्कम बैक टू आधब वीडियो तो आज की सुड़ी में हम बात करेंगे कि आज के फ्रैडी नेट्स मैकडॉन में रुएल रंबल 2021 का युनिवर्सल चैंपिंशिप का जो हमें कॉंट्रैक्ट साइनिंग देखने को मिलता है उसमें कैसे एडम पियर्स के रिप्लेस कर देते हैं और कोनी बल्कि केविन ओएंस और आज के फ्रैडी नेट्स मैकडॉन में हमें क्या देखनी को मिला रुमनेस के कॉंट्रैक्ट साइनिंग में तो आज किस वीडियो में यहीं डिसकस करने वाले हैं उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली यहीं क्या मालम चलता है कि यह रिंग में बैठे रहा जाते हैं चांपिय नर्च अब कर चलता है और उसके बाद बताते हैं को मेडिकली क्लियर नहीं है और गाईस दिचा होता है Adam Pearce बोलते हैं कि मैं जो मतलब मैं इस मैच में medically clear नहीं हो और जो मेरा replace होगा वो यह होगा और गाइस उसके बाद होता क्या है उसके बाद guys हमें Kevin Owens का returns देखनी को मिलता है और guys Kevin Owens अपने returns करते हैं उस contract और contract को sign करते हैं और guys अब officially announce हो जुका है कि at Royal Rumble 2021 हमें Universal Championship का मैच देखनी को मिलेगा और किसी के बीच में नहीं बलकि Kevin Owens vs Roman Reigns के बीच में यान कि guys ऐसा होगा कि 31st January वाले Royal Rumble में हमें मैच देखनी को मिलेगा Universal Championship के लिए और किसी के बीच में बलकि Kevin Owens vs Roman Reigns के बीच में और guys आज के Friday Night SmackDown में contract signing म में हमें यही देखनी को मिलता है और Adam Pierce को और को अनेबल की डिप्लेस कर गया है और को अनेबल की Kevin Owens तो guys आज के विडियो में यह तना ही और आज के Friday Night SmackDown में यही हो था जो कि आज को इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया तो खुब करता है खुड आपको help करेगी तो आ